नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल SamsStudy में। आज हम बात करेंगे indian cities with their nicknames. तो भारत के ऐसे शहरों के नाम और इनके निकनेम को हम जानेंगे, जो कि काफ़ी बार एग्जामों में पूछे भी गए हैं। इसको हम डिस्कशन करेंगे। हम बात करेंगे दोस्तों Cotton city of India के बारे में, हम बात करेंगे Orange city of India, Banana city of India, हम बात करेंगे लैंड ऑफ लीचीज किसको कहा जाता है, स्वीट City of India किसको कहा जाता है, हम बात करेंगे डायमंड सिटी के बारे में, ब्लू सिटी के बारे में, Pink city के बारे में, नवाबों का शहर किसको कहा जाता है, City of Palace किसको कहा जाता है। तो अगर आपको इन सारी चीज़ों को डिटेल्स में जानना है, और एक बात डायमंड सिटी के बारे में भी हमने डिस्कशन किया है, तो वीडियो को बस आपको अंत तक देखना होगा। चलिए दोस्तों आंसर करेगा इस क्वेश्चन का, Pink city of India Bharat का गुलाबी शहर किसको कहा जाता है? तो आंसर करेगा हवा महल से आप पहचान चुके होंगे, तो इसका आंसर होगा राजस्थान की कैपिटल जयपुर को हम कहते हैं Pink city of India. याद रखिए Pink city of India किसको कहा जाता है? राजस्थान की कैपिटल जयपुर को। याद रखिए आप टेक्निक के माध्यम से कैसे याद रखेंगे, याद कर लीजिए दोस्तों, ये जो हवा महल है ये पिंक कलर का आपको याद रखना है। तो हवा महल पिंक कलर का है, तो इसलिए जयपुर को Pink city of India कहा जाता है। याद रखिए दोस्तों। चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, Golden City of India किसको कहा जाता है? इस इमेज पर देखिए, आप भली भांति जान चुके होंगे Golden City of India किसको कहा जाता है। ये मंदिर कहाँ पर है याद करिएगा दोस्तों। तो ये पंजाब के अमृतसर में प्रेजेंट है गोल्डन टेम्पल, तो इसी से ही इसका नाम पड़ा Golden City of India. तो अमृतसर को हम कहते हैं सोने का शहर ऑफ भारत, याद रखिए। तो Golden City of India Amritsar को कहा जाता है और ये सिखों का एक बहुत ही धार्मिक और बहुत ही बड़ा मंदिर है। यहाँ पर देखिए इस इमेज को, गोल्डन टेम्पल को। चलो दोस्तों आंसर करेगा इस क्वेश्चन का, blue city and sun city of India किसको कहा जाता है? Blue city and sun city of India किसको कहा जाता है? आंसर करेगा दोस्तों। ये जो जगह है दोस्तों, यहाँ पर जितने भी मकान हैं वहाँ पर स्काई ब्लू कलर का पेंटिंग किया जाता है, तो इसलिए इसको ब्लू सिटी कहा जाता है। तो हमने हिंट बता दिया है आपको, तो आंसर करेगा दोस्तों comment सेक्शन पर। तो blue city and sun city of India है जोधपुर, जो कि राजस्थान राज्य में पड़ता है। तो जोधपुर में जितने भी मकान हैं वहाँ पर मैक्सिमम मकान पर blue colour, sky blue colour का पेंटिंग किया जाता है इनके वॉल पर, तो इसलिए भारत का ब्लू सिटी इसको ही कहा जाता है। किसको? जोधपुर को। चलिए दोस्तों बताएं इस क्वेश्चन का answer, silver city of India Bharat के चांदी के शहर किसको कहा जाता है? तो Silver city of India किसको कहा जाता है, कौन से सिटी को? आंसर करेगा दोस्तों। अगर हम बात करेंगे इसके बारे में तो इस सिटी में सबसे ज़्यादा चांदी का जो कि ज्वेलरी बनाया जाता है, चांदी का आर्टिफैक्ट बनाया जाता है, चांदी के फिलिग्री बनाए जाते हैं दोस्तों। तो बताइए, एक उड़ीसा का एक सिटी है, बहुत ही बड़ा सिटी है, तो बताइएगा आंसर। तो हम बता देते हैं दोस्तों, कटक, उड़ीसा के कटक को कहा जाता है Silver city of India. और यहाँ पर एक इंटरनेशनल स्टेडियम भी है जो कि बारवाटी स्टेडियम कटक में ही है। याद रखिए दोस्तों, काफ़ी बार एग्जामों में पूछा भी गया है। चलिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर comment सेक्शन पर बताइएगा। City of palaces and the city of joy किस सिटी को कहा जाता है? हम एक आपको हिंट दे रहे हैं, ये वेस्ट बंगाल का एक सिटी है दोस्तों, आंसर करेगा। तो इसी सिटी को city of palaces and the city of joy कहा जाता है, खुशियों का शहर एंड पैलेसेस का शहर, आंसर करेगा दोस्तों। तो ये वेस्ट बंगाल की राजधानी कोलकाता है दोस्तों, इसको कहा जाता है city of palaces and the city of joy, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा पैलेसेस पाए जाते हैं, इसको उसलिए City of Palaces कहा जाता है। जो लोग पैलेस में रहेंगे वो बहुत ही खुशी में रहेंगे, ये टेक्निक है, याद रखिए दोस्तों। तो city of palaces and the city of joy हम किसको कहते हैं? कोलकाता शहर को। चलिए दोस्तों बताएं इस क्वेश्चन का answer, the city of nawabs, तो नवाबों का शहर किसको कहा जाता है भारत में? आंसर करिए दोस्तों, हम वेट कर रहे हैं दोस्तों। The city of nawabs हम भारत में किस सिटी को कहते हैं? तो हम बता देते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश की कैपिटल, उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ को कहा जाता है the city of nawabs in India. याद रखिए, तो नवाबों का शहर कहा जाता है लखनऊ को। चलिए दोस्तों बताइए इस क्वेश्चन का answer, diamond city of India यानी कि भारत का हीरो का शहर किनको कहा जाता है? क्योंकि दुनिया भर का नब्बे प्रतिशत, ninety percent of the world जो डायमंड आते हैं, इसके कटिंग और इसके डिजाइनिंग को यही राज्य करता है, यही स्टेट करता है। तो अगर हम बात करेंगे इसके बारे में, Diamond city of India ये एक क्लीनेस्ट सिटी है भारत का, और क्लीनलीनेस रिपोर्ट में ये बहुत ही अच्छा रैंकिंग लाता है। तो गुजरात का एक बहुत ही क्लीन सिटी सूरत, जिसको हम कहते हैं diamond city of India in India, याद रखिए, तो सूरत को ही कहा जाता है Diamond city of India. देखिए दोस्तों, वीडियो आधा हो गया है तो हम आपको रिवीजन करा देते हैं। पिंक सिटी कहा जाता है जयपुर को, ब्लू सिटी कहा जाता है जोधपुर को, गोल्डन सिटी कहा जाता है अमृतसर को, सिल्वर सिटी कहा जाता है कटक को, डायमंड सिटी कहा जाता है सूरत को, City of Palaces है Kolkata and city of joy भी कोलकाता है, and city of nawab, nawabs कौन है दोस्तों? लखनऊ। याद रखिए दोस्तों, ये सारे चीज़ आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
चलिए दोस्तों आंसर करेगा इस क्वेश्चन का space city, science city, garden city and Silicon Valley of India किसको हम कहते हैं? तो कौन से सिटी को, कौन से शहर को हम कहते हैं space city, science city, garden city and Silicon Valley of India. तो अगर हम बात करेंगे इसके टेक्निक की, तो आपने पढ़ा होगा दोस्तों इसरो का हेडक्वार्टर जहाँ पर है, मतलब बेंगलोर को ही कहा जाता है स्पेस सिटी, क्योंकि इसरो स्पेस से रिलेटेड है तो इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में पाएंगे। तो इसलिए आप याद रखिए टेक्निक के माध्यम से space city, science city, garden city and Silicon Valley of India किसको कहा जाता है? कर्नाटका की राजधानी बेंगलोर को कहा जाता है। आंसर करेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का Orange city of India किसको कहा जाता है? कौन से शहर को हम कहते हैं भारत के संतरे का शहर? आंसर करेगा दोस्तों Orange city of India Bharat के कौन से शहर को हम कहते हैं? तो ये महाराष्ट्र का एक सिटी है, बहुत ही अच्छा सिटी है। आंसर करेगा दोस्तों तो महाराष्ट्र के नागपुर को ही कहा जाता है, महाराष्ट्र के नागपुर को ही कहा जाता है Orange city of India. याद रखिए Orange city of India कहा जाता है महाराष्ट्र के नागपुर को। आंसर करें दोस्तों इस क्वेश्चन का Banana city of India, केलों का शहर भारत में कौन से शहर को कहा जाता है? तो भारत के कौन से शहर को Banana city of India कहा जाता है? आंसर करेंगे दोस्तों इस क्वेश्चन का, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा महाराष्ट्र का एक सिटी जलगांव, जो कि सातवां सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है दुनिया भर में फॉर the बनाना। तो दुनिया भर में केलों का अगर हम प्रोडक्शन की बात करेंगे सातवें पोजीशन पर जलगांव है, तो इसलिए इसको Banana city of India कहा जाता है। किसको? जलगांव को, जो कि महाराष्ट्र राज्य में पड़ता है। I hope आप समझे होंगे। तो ऑरेंज सिटी हमने अभी पढ़ा था, नागपुर को कहा जाता था, ये भी महाराष्ट्र में पड़ता है। एंड बनाना सिटी भी जो कि जलगांव, ये भी महाराष्ट्र में पड़ता है। चलिए दोस्तों आंसर करेगा इस क्वेश्चन का Cotton city of India Bharat के कौन से शहर को हम कपास के शहर कहते हैं भारत में? याद रखिए दोस्तों, तो Cotton city of India किसको हम कहते हैं? यवतमाल, जो कि एक महाराष्ट्र का एक पुराना सिटी है। याद रखिए यवतमाल जो कि महाराष्ट्र राज्य में पड़ता है, उस सिटी को ही कहा जाता है Cotton city of India. क्या कहा जाता है? Cotton city of India कहा जाता है यवतमाल को। आंसर करेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का लैंड ऑफ लीचीज या स्वीट सिटी of India किसको कहा जाता है? तो भारत के कौन से शहर को land of litchis and sweet city कहा जाता है? तो ट्रिक के माध्यम से आप कैसे याद रखेंगे? लीची मीठा होता है तो इसको स्वीट सिटी और लैंड ऑफ लीची भी कहा जाता है। तो बिहार राज्य के, बिहार राज्य के मुजफ्फरपुर, याद रखिए मुजफ्फरपुर जो कि बिहार में पड़ता है, उसको ही कहा जाता है land of litchis and sweet city of India, याद रखिए।
आई थिंक वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो दोस्तों और एक बार इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, सारा चीज़ आपको क्रिस्टल क्लियरली याद हो जाएगा। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑल ऑप्शन पर रखिए। इसके कारण हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आने वाला पार्ट तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो उसको देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।